सब्सक्राइब करते हैं आप लोग अच्छे होंगे सारे अनु गुड मॉर्निंग नमस्कार अदाप सब्सक्राइब अब निकल रहा है रात को एडिटिंग करके बहुत लेट सुछ गई थे रुद्र का फोन आया था कि भी आड़ बजे निकल जाएंगे ठीक है मैंने का ओके भाई तो मेरा अलाम लगा था साथ बजे का बट अलाम देगा तो भाई साथ चालीस हो चुके थे फिर मैं जल्दी ज आया जब कुछ किया और अभी हो चुक है आट बचके दस मिनट जो रोद्रो इनका कोई भी दूर दूर थे ठीकाना नहीं कि वो कब आएंगे क्या है अब मेरी बात हुए थे बोल तो भी आप 15-20 मिनट लगेंगे तो उनीका वेट कर रहा हूं बागी सब पैकिंग हो चुक लेके आते हैं गोपरो मैं ने चार्ज कर लिए तो रात को उसकी बैटरी चार्ज कर ली दी तो बाकी सब डाटा वाटर ट्रांसवर करके मेरे को रात को कल में रात को दो बची व्लॉड करके तो करता हूं वह ब्लोग आपको अच्छा लगा होगा एनिवेस टाइम लगाता तो बस जादा जल्दी ये भी आजाएगी अभी तो इसमें इन्वेस किया है तोड़ा पैसा बचाते है सेविंग करते हैं फिर इसके लिए भी रेडी हो जाएंगे एनिवेस थैंक्यू सरे में प्रो थैंक्यू नरेंद्र भिया और ताइंक्यू दा यहां की जो ओनर है आज अगर आप बाइक की केर करेंगे तो पाइक आपकी केर करेंगे और सीरिसली बता रहूं को सो फाइनली भाई लोगों अब हो चुका है निकलने का टाइम जैपर को करने का बाए और टाइम हो चुका है भाई साड़े पांच और मोस्त परबैबली मैं 8 बजे तक ही यहां पेट्रोल की रेट है एक सो अठारा सो हाफ टेंग तो मेरा पेट्रोल था बट अभी फुल कर वाली आए थाउजन रुबीस का इसमें भी आया है भाई तो इतने में तो खेर अपन अराम से पोच जाएंगे बरतपुर अनिवेस भाई लोगों बहुत मजा रहा है इस कुछ शिफ्टेंगे पटाके और डाउन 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 ज्यादा उड़ना भी सेयत के लिए हानिकारक हो जाता है तो यह रही भाई अपनी रानी और मैं रुख था भी दोसा ब्रेक ठोड़ा सा लिया था पानी वानी पिया था तो यह अपनी है जैपो डेरी बिल्कुल एक सर्कल पर दोसा सर्कल पर अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें नुक्सान क्या हुआ था भाई एक दिन नजर बहुत बुरी होती है तो नजर सच में बहुत बुरी होती है मैंने स्टेंड लगाया था एक दिन और स्टेंड पूर लगा नहीं था तो बाइक अपना गिर और कुछ दिनों में आ जाएंगे तो ओप सो कि वो राइड के बाद ही आएंगे उससे बहले नहीं आप आएंगे मैंने कंफर्म कर चुका हूं तो चलो जी अप निकलते हैं यह क्या अपना जैपर का रोड अपनो जाएंगे यह से यूटन तो है अल्ला यह पिक अप यही तो मेरी जान ले जाता है यह जब सिस्प्विक शिफ्टिंग आई है ना क्लच की नीड ही नहीं पड़ती मुझे खास करके हाइवे पर इसको क्रूस कंट्रोल में ऐसा कुछ नहीं है कि अपना बाइक कंट्रोल होगी क्रूस कंट्रोल अगर आपको तोड़ना हो तो आगे पीछे की ब्रेक यूज कर सकते हो या फिर यहां यह स्विच इसको दबा सकते हो दूसरा क्लच भी यूज करोगे तो भी क्रूस कंट्रोल जो है कट आफ हो जाएगा और बैलन्स तो खुद से बनाना पड़ता है बस यह तो एक एक्सलिटर ल बनाएगी मज़ा बहुत आता सीरियसली और आज ना भाई अपनी ड्रीम भाई खड़ी सेरामिक प्रूप है बारा सो पचास आर तो बस आप लोग अगर प्यार बना रहेगा तो वह भी बहुत जल्दी केराज विलम है खड़ी होगी एक प्यारे तरीके से आप लोग भाई प्यार बनाए रखो अपना आशरवाद बनाए रखो अपने छोटे भाई मोटिवेट करो जिससे जल्दी से बारा पचास आर भी आ जाए अपने घर में भाई ये जो हाईवे बनाए ना बहुत जल्दी टेस्ट करने वाला हुमें साइवे को ये है वडू पर बड़ो तरह हैं मुंबरी के लिए निकल जाए ये देखो भाई ये है क्रूस कंट्रोल के मज़े और जब बीच में लाइट देख रहों के ग्रीन कलर के बीप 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 ऊरी है तो यह भाई टॉर्क लाइट इसको अपने अपने हिसाब सेट कर सकते हैं जो मैंने है कि आप देख रहे हुट हूँ है क्या मसा आ रहा है भाई लिटरली ऐसे राइड करने में जो नाओ यह रहें एंटर इन अ महांदेपुर बाला जी और जो भी मंदिर है जो में मंदिर है वो भी ऑन रोड ही है जब आप भरत्पर से जैपर के तरफ जाओगे तो राइट इन पर पड़ता है फ्लाइब के बाद और यहां से अब जब जैपर से वापस है तो बरत्प जैहो अनुमान जी अपनी किरपा बनाये रखना अपना अश्रवाद बनाये रखना हो और यहां से अभी रहा है भाई मावा यहां से 20 किलो मेटर और तो टोटल वरत्पुर की बात की जाए तो यहां से 80 किलो मेटर टाइम हो जुका है साड़े छे आइम इन 6.30 सेवें और होप सो कि अपन पहुने अट बही तक माँ पहुंच जाएंगे खंफम पहुंच जाएंगे अनिवेज मैं चल रहा हूं भाई अभी 120, 140 के अराउंड ज्यादा ना उपर न ज्यादा नहींचे लिमिट से बाट इस रोट पर ट्राफिक बहुत है तो थोड़ा उपर नही है और इससे पहले ना इससे उपर रहा कर देती परी पाइक की मोचली निडल अभी ना डाउन हो चुकी है तो आप इससे फ़रक पता कर सकते हो कि भाई प्यूटर नाइन लिटरली बहुत अच्छा ओई है टेंपरेचर इशू भी घतम हो जाएगा जब लास्ट वाली हाया तो प्यूटर नाइन और यहां से रह गया है भरतपुर सिफ थर्टी किलमेटर तो होप सो मैं आधे घंटे तक पहुंच जाओंगा यह उससे पहले ही पहुंच जाओंगा और अभी साथ भी पूरे नहीं बजे अभी तो छे बचके पच्पन मिनट हो है भाई मतलब पांच मिनट बाकी है साथ बजने में पांच मिनट में मैं गरी बन जाता नहीं तो छे साथ किलोमेटर और कवर कर लूंगा अनिवेस भाई रगो बहुत मजा रहा है सच में बहुत जादा मजा यह बच छोटी स्राइट थी बट मुसे बहुत अच्छी लगी है तो अगोट सो फार टाइम लिया गए बस एक ही डर था क्योंकि डाग इसमोग वाईजर है तो इसलिए ठोटा डर रहता है जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी पहुंच जाओ 130 140 में क्रूजिंग कर रहा हूं उसकी और एवरेज भी काफी अच्छा दे रही है 15.2 मता ओबर अब आपन के चलो 16 का एवरेज हाफ टेंक हो चुका है इसका अभी तक तो जादा नहीं तो पांच या पांच एक लीटर और इसको चाहिए भरत पर तक पहुंचने के लिए एनवेस भाई लोगों सो फार टाइमली पहुंच जाओंगा घर पर यह जादा अच्छी बात है हाँ जी की हाल चाल सारे आदे फाइनली अपन सवा साथ बजे घर आ गए थे और टाइम हो चुका है अभी साड़े के रहा मैंने एक पावर नेप लेने के लिए सो गया था थोड़ा सा अपको नहीं साड़े अट के राउंड निकल गए थे हम सवा साथ बजे मैं most probably पहुच गया था हां सवा साथ बजे पहुच गया था बाकिया अपने व्लॉग में देखी लिया हुआ काफी अच्छा दिन गया आज का और राइड बहुत अच्छी थी seriously इस वाली भूसा से भी मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ बहुत ज़्यादा हैपी हूँ बिकाज ऑफ जनरेशन 3 है और इसमें काफी सारे मॉड्स भी है किसी दिन इस पेशल में इसके उपर व्लॉग बनाने वाला हूँ कि इसमें क्या-क्या मॉड्स है और पहले वाली भी क्या-क्या नहीं था मतब दौनों मैं डिफ्रेंस बताऊँगा कि जनरेशन 2 जनरेशन 3 म हम क्या करना रहिं लाइक करना है कॉमेंट करना है और शेर करना जतना हो सकता है और प्लीज भाई लोगों अपने प्यार को क्यार करो जतना भी जञधा हो सकता है Avoid मिलते हैं आपसे नेक्स व्लोग में तिल एन बाइ-बाइ गॉड-नाइट टेक केर